तो लास्ट क्लास में जहाँ तक हमने मार्किंग कर ली थी उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। तो मेरे हिसाब से जो हमारा मार्किंग वाला काम गया था वो गया था आपके एंथैल्पी के ऊपर तक, है ना? ठीक है, तो फिर वहीं से शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़, ठीक है, आपको पूछी जाएगी डिफाइन एंथैल्पी। तो ऐसे केस में यहाँ से शुरू करोगे एंथैल्पी को डिफाइन करना और उसके अलावा यहाँ पे स्टॉप करोगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन बन गया डिफाइन एंथैल्पी। अच्छा, एक एमसीक्यू बनेगा आप लोगों का कि एंथैल्पी या फिर एंथैल्पी का चेंज, ये लोग कौन से फंक्शन है? ये स्टेट फंक्शन है। तो ये पॉइंट तुम लोगों की लाइफ का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, ये चीज़। अच्छा, और क्या क्वेश्चन क्रिएट किया जा सकता है? फिर तो डेरिवेशंस पूछे जा सकते हैं। तो देखो क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा, एक और कि प्रूव दैट, प्रूव दैट के देखो दो पार्ट्स बनाती हूँ मैं। पहला प्रूव दैट आपको पूछा जा सकता है delta H equal to delta U plus P times of delta V. अगर प्रूव दैट पूछा गया एंथैल्पी से लेकर, या फिर प्रूव दैट पूछा गया लेट्स से एंट्रोपी से रिलेटेड, या वैसे एंट्रोपी का आपके सिलेबस में देखना पड़ेगा है कि डिलीट कर दिया उन्होंने, ठीक है, देखेंगे, या किसी भी चीज़ रिगार्डिंग कभी भी कोई भी प्रूव दैट पूछा जाए तो सबसे पहले पता है क्या करना, उस प्रोसेस को पूरा डिफाइन करना। मतलब अगर मान लेते हैं एंथैल्पी को लेकर कोई पूछ रहा है प्रूव दैट, तो क्या करोगे बोलो आप, क्या करना वहाँ पर, बड़े प्यार से पहले डिफाइन करना एंथैल्पी और उसके बाद उसके डेरिवेशन में बोलो मूव करना, इस तरीके से, ठीक है। अच्छा, तो अगर तुम्हें ये प्रूव दैट लिखने को कहा जाए तो इट डजेंट मीन्स कि आप ये करोगे पगले सामान कि डायरेक्ट धाए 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 प्रूव दैट शुरू कर दिया, पहले डिफाइन करना उसके बाद प्रूव दैट शुरू करना, ठीक है। अच्छा, अब इसका प्रूफ कैसे शुरू करेंगे, तो देखो प्रूव दैट यहाँ से शुरू करोगे, पहला पॉइंट तो आपका डिफाइन हो गया, ठीक है, इसको मैं लिखवा देती हूँ प्रॉपर तरीके से। फर्स्ट पॉइंट तो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, आप लोगों का डिफाइन हो जाएगा, जितना मैंने डिफाइन मार्क करवाया है पूरा का पूरा, तो फर्स्ट पॉइंट में आ गया आपका डिफाइन। सेकेंड पॉइंट में क्या लिखने वाले हो, तो देखो सेकेंड पॉइंट यहाँ से शुरू करोगे, ये चेंज इन एंथैल्पी यहाँ से लेके यहाँ तक, और इज गिवन बाय यहाँ से लेके यहाँ तक, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक, और यहाँ से लेके यहाँ तक, ये हो गया आपका सेकेंड पॉइंट, है ना। ये जो पूरी कहानी है बेसिकली क्या है, ये सेकेंड पॉइंट है। थर्ड पॉइंट की कहानी कहाँ से शुरू करेंगे, तो थर्ड पॉइंट शुरू करेंगे यहाँ से और ख़त्म करेंगे यहाँ पर, ख़त्म। ये आपका पूरा डेरिवेशन खलास।
इस तरीके से काम करना है। कर लोगे? इजी वाली चीज़, हाँ, है ना। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। अब हो सकता है जो सेकंड डेरिवेशन आपसे पूछा जाए बी पार्ट के लिए। अब देखो बी पार्ट के लिए आपसे वो ये पूछ सकता है कि क्यूपी जो है वो equal to delta U plus P times of delta V है। तो ऐसे में क्या करना है, अगर ये बी वाले पार्ट को लेकर क्वेश्चन पूछा जाए फिर कहाँ पे क्या, तो ऐसे केस में ध्यान रखना क्या करना है आपको, जो ऊपर ए वाला डेरिवेशन है, मतलब ये जो ए पार्ट वाला डेरिवेशन है, ये पूरा का पूरा उठा के छाप दो। और छापना भी है तुमको, ऐसा नहीं कि नहीं ना मैडम आपने तो बोला था ना वही सेम तो है, क्यों ऐसा करें, नहीं, पूरा का पूरा लिखना है, मतलब लिखना है, बात खत्म, ठीक है। अच्छा, लिखेंगे ए वाला डेरिवेशन प्लस क्या करोगे बोलो, ए वाले डेरिवेशन के अलावा ये जो आपको दिख रहा है ना, ये, ये पॉइंट, ये पॉइंट आपको लिखना पड़ेगा। आ, कौन सा वाला, इसको काट दो, मैं बता देती हूँ क्या लिखना है कि एट कांस्टेंट प्रेशर, ठीक है, एट कांस्टेंट प्रेशर ये लिखोगे delta H equals to Q P, बस खत्म। और फिर डेल्टा एच की जगह उठाकर इसको बोलो क्या कर देना, सब्सटीट्यूट मार देना, तो ये आपका आ जाएगा, बस डन। यानी कि वो प्लस जो मैंने अभी राइट करवाया है इतना, ये तुमको यहाँ से क्या हो सकते हैं, दो डेरिवेशंस वो यहाँ से पूछ सकता है। अच्छा, एक तीसरा डेरिवेशन भी प्रूव पूछ सकता है कि प्रूव करो, ठीक है, तीसरा डेरिवेशन प्रूव दैट आपको ये करना है। अरे यार दो मिनट, ये क्या हो गया है, हाँ कहाँ पहुँच गए, अरे यार हम तो सॉलिड स्टेट में पहुँच गए हैं। डायनामिक्स में तो नेक्स्ट डेरिवेशन आपको ये पूछ सकता है कि प्रूव दैट करिए कि कांस्टेंट प्रेशर पर, ठीक है, आपका जो डेल्टा एच होता है वो किसके बराबर होता है, क्यूपी के। तो देखो क्यू यहाँ पे कैपिटल लेटर से इंडिकेट कर रहे हो, मैंने जब पढ़ाया है तो मैंने स्मॉल लेटर से किया है। तो इसके लिए मैं पता है क्या सजेस्ट करूँगी, रेफर नोट्स, जैसा मैंने करवाया है ना तुम लोगों को क्लास में, उसके नोट्स रेफर करो। कहाँ का है दिखाओ तो जरा। कल हमने पढ़ा था इंथैल्पी के बारे में, आई थिंक मैंने डिलीट कर दिया उसको, उसको रिकवर कर लेते हैं। Brownian colour, internal energy, coagulation, dehalogenation, ये रही इंथैल्पी, रिकवर कर लेते हैं इसको, ठीक है। बताओ क्या हो जाएगा ये, अगर मैं एंथैल्पी का मैंने डेरिवेशन करवाया था, देखो कैसा, सबसे पहले शुरुआत हमने कहाँ से की थी, कहाँ से की थी, कहाँ गया, कहाँ गया भाई, हाँ ये देखो, पहले मैंने तुमसे क्या करवाया, ये लिखवाया फॉर्मूला नंबर वन, फिर मैंने तुमसे फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स लिखवाया, फिर मैंने दोनों इक्वेशन से कहा कि इसके बराबर है, फिर मैंने लिखा कि कांस्टेंट प्रेशर पे डीपी बराबर ज़ीरो है, तो यहाँ से D H equal to D Q P आ गया। बस यही तुम्हें अपने नोट्स कॉपी में लिखना है, टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग मत करना, ठीक है। उसमें अच्छे तरीके से नहीं लिखा है तो वाला काम मत करोगे। अच्छा, बस है कि डी एच के जगह वहाँ पे ना डी डी की जगह डेल्टा सिंबल तुम यूज़ करना, इतना कर देना बस। बल्कि यही का उठा के पूरा का पूरा तुम्हें यहाँ तक का क्या करना है, चीज़ों को लिखना है, यहाँ तक पूरा का पूरा लिखना है, ठीक है। और इवन ये रेड वाला भी लिखना कि enthalpy change equal to heat content at constant pressure, ठीक है। ये कहानी रहेगी तुम लोगों की अगर वो delta H equal to Q P का प्रूफ पूछता है तो। अच्छा, ये हो गया आपका काम। अच्छा, डन है। ऊपर से अब मैं तुम्हें बता दूं, जैसा कि मैं रोज प्रवचन देती आ रही हूँ, कांस्टेंट प्रेशर पर अगर आप किसी भी सिस्टम को हीट एनर्जी सप्लाई करोगे तो कांस्टेंट प्रेशर पे सप्लाई की जाने वाली हीट एनर्जी उसकी इंथैल्पी बढ़ाएगी। और अगर आप किसी भी सिस्टम को कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट एनर्जी सप्लाई करोगे या फिर निकालोगे तो वो उसकी इंटरनल एनर्जी को चेंज करेगी, ठीक है। किसको चेंज करेगी? इंटरनल एनर्जी को। तो ये जो लाइन है ना, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंथैल्पी ऑफ अ सिस्टम बराबर किसके बराबर है कि आपने कितनी उसको हीट कंटेंट दिया है या लिया है कांस्टेंट प्रेशर पर, ठीक है। ये यहाँ से एमसीक्यू आपको पूछा जा सकता है ट्रू और फॉल्स में या फिर फिल इन द ब्लैंक्स में, है ना। और अगर कांस्टेंट वॉल्यूम पे किया है तो फिर इंटरनल एनर्जी के लिए है वो। अच्छा, ये वाला जो नेक्स्ट वाला डेरिवेशन है इसकी तरफ मूव करते हैं। ये तो भैया बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, तीन से चार बार ऑलरेडी बोर्ड एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो इसमें आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, वी नो दैट, इससे अपनी करवा लो शुरुआत। वी नो दैट में यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँच गए, है ना। अच्छा, उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, उसके बाद करना applying ideal gas equation P V equal to N R T, है ना, ये लिखोगे। अच्छा, और उसके बाद क्या लिखोगे, यहाँ से ये वेन से लेकर यहाँ तक का पार्ट लिखोगे, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट लिखोगे। अच्छा, उसके बाद सिर्फ सब्सटीट्यूट करना है, मतलब जो आपके पास ये इक्वेशन थी ना P times of delta V, अच्छा रुको, हाँ, उसके बाद ये P times of delta V लिखने के बाद ये लिखना यहाँ से लेके यहाँ तक, और उसके बाद फिर ये आइडियल वाइडियल का करना, फिर इसको इक्वेशन नंबर देना प्रॉपर। देखो बुक में 4.253 ऐसी ऐसी इक्वेशन नंबर होती हैं, तुम अपने अकॉर्डिंग इक्वेशन नंबर देना, फिर वहाँ पे बस पुट कर दो और ये आप लोगों का आ गया। और ये आखिरी में लिखना मत भूलना कि डेल्टा एन जी भैया आखिर होता क्या है, तो ये आपका आंसर। अब ये क्वेश्चन किस चीज़ का है, ये इस चीज़ का क्वेश्चन है कि प्रूव दैट करिए कि delta H equal to delta U plus delta N G R T, ये इस चीज़ का है। या फिर सीधा सीधा थेरी, थेरी के लाइन टाइप में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि डिराइव अ रिलेशनशिप बिटवीन, ठीक है, आपको क्या करना है, एक रिलेशनशिप डिराइव करना है किसके बीच में, एंथैल्पी चेंज के बीच में एंड, एंड मोल्स चेंज के बीच में। तो ये आपका डेरिवेशन होगा, जैसा जैसा मार्क करा है वैसा वैसा, यहाँ से यहाँ तक पॉइंट नंबर वन, यहाँ से यहाँ तक पॉइंट नंबर टू, ठीक है। अच्छा, और पॉइंट नंबर टू के बाद ये भी लिखना, ये ठीक है, पॉइंट नंबर टू, उसके बाद ये पूरा का पूरा पैराग्राफ, जैसे जैसे पॉइंट नंबर तीन, पूरा का पूरा पैराग्राफ मतलब जितना मार्क करवाया, जो मार्क नहीं करवाया वो मत लिखना। पॉइंट नंबर चार में ये वाला पार्ट, पॉइंट नंबर पाँच में ये, खत्म आपका। और ये थ्री मार्क्स के लिए डेरिवेशन आता है। अब ये तो थ्री मार्क के लिए आ गया है ना। अब बाकी चीजें आपको हो सकता है पूछा जा सकता है कि enthalpy change solids and liquids के लिए क्या होगा। तो क्वेश्चन वन मार्क के लिए देखो अब ये क्वेश्चन आएगा कि व्हाट इज एंथैल्पी चेंज, ठीक है, एंथैल्पी चेंज कितना है फॉर सॉलिड्स एंड लिक्विड्स, किसके लिए, सॉलिड्स के लिए एंड लिक्विड्स के लिए, ये आपको पूछा जा सकता है। डन, ओके। तो ऐसे केस में बहुत ही सिंपल पार्ट रहेगा, पटाख से तुम लोगों का आंसर आ जाना चाहिए। देखो कहाँ पर पहला पॉइंट तो ये वाला लिखोगे, इसमें जो फर्स्ट पॉइंट है इस पर्टिकुलर आंसर का फर्स्ट पॉइंट ये वाला फर्स्ट पॉइंट होगा, ठीक है, ये जो ऊपर मैंने मार्क करा है यही वाला। सेकेंड पॉइंट कहाँ लिखोगे, अब जो पिंक कलर से मार्क करा रही हूँ वो अपना तुम्हारा सेकेंड पॉइंट होगा, ठीक है। अच्छा क्या लिखोगे, for solids and liquids delta V is very small, ठीक है। अच्छा देयरफॉर अगर डेल्टा वी बहुत जीरो है तो, देयरफॉर बहुत स्मॉल है तो therefore delta V equal to zero, ये लिखोगे, ये है सेकेंड पॉइंट। फिर उसके बाद therefore delta H equal to delta U, खत्म। अगर सॉलिड एंड लिक्विड के लिए आता है तो, अगर सॉलिड एंड लिक्विड के लिए आता है तो ठीक है, खत्म। अच्छा इवन ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये इस तरीके से पूछा जा सकता है, what is the enthalpy change for gaseous reaction, मतलब ऐसी रिएक्शन जिसमें गैसेस इन्वॉल्व है, तो ये इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। तो ये इतने डेरिवेशन तुम्हारे पास आ गए, ये हमने पढ़ा और इसको हमने मार्क भी कर लिया, ठीक है, ये हमने पढ़ा और इसको हमने मार्क भी कर लिया। खैर ये वाली चीज़ तो मैंने work done in chemical reaction ये अभी पढ़ाया नहीं है तो इसको मैं मार्क नहीं करवा रही हूँ। और हम लोगों ने क्या पढ़ लिया है आज ही की क्लास में, रिसेंटली हमने ये स्पॉन्टेनिटी वगैरह के बारे में पढ़ा, तो उसको भी मार्क लेते हैं, बात के लिए क्यों छोड़ना, ठीक है। अच्छा तो सबसे पहली चीज़ तो तुमसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, what are the characteristics of spontaneous reaction. Characteristics जैसे वर्ड्स का प्रयोग किया जा सकता है, फीचर्स जैसे वर्ड्स का प्रयोग किया जा सकता है, तो क्या लिखेंगे। तो पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट वैसे का वैसी, और ठीक है। तीसरा पॉइंट यहाँ से लेके यहाँ तक, और उसके बाद बस ये मत लिखना spontaneity is not concern with the rate of reaction हाँ बट इसको कहीं याद रखना अपने छोटे से ब्रेन के अंदर, हो सकता है इस पर्टिकुलर पॉइंट से मे बी कोई ट्रू और फॉल्स आ जाए ट्रू फॉल्स वगैरह जैसी चीज़ आ जाए बट उसको आंसर में लिखने की ज़रूरत नहीं है। और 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 और, और यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना, ये चार पॉइंट ये ब्लैक लाइन लिखने की नीड नहीं है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स बन जाएँगे किसके? स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस के। और तुम्हें एक आधी एग्जाम्पल देना पड़ेगा स्पॉन्टेनियस रिएक्शन का। तो ये तो कैरेक्टरिस्टिक वाला क्वेश्चन बन गया। अब जैसे मान लेते हैं मैंने क्वेश्चन दे दिया कि give two examples of spontaneous reactions S R तो बोलो क्या करोगे? ऐसे केस में आपको एग्जाम्पल देने पड़ेंगे। तो ये डू you know दिख रहा है, इस do you know में से तुम्हें जो एग्जाम्पल देना है दे दो, ठीक है। अच्छा, जैसे मैं कि मैं मार्क करा देती हूँ वही दो बेहतर रहेगा, तो तुम तो पता नहीं कुछ भी कुछ लिख दोगे। ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये आपका पहला एग्जाम्पल नंबर वन बन गया, और ये हॉट कॉफ़ी से लेकर यहाँ तक ये बन गया आपका दूसरा एग्जाम्पल, बस खत्म। अच्छा तीसरा एक और दे देना, दो मत देना, तीन देना, और उसके बाद ये बना लेना अपना तीसरा एग्जाम्पल। ये तीन एग्जाम्पल्स आपको स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस के याद होने चाहिए, ठीक है। अच्छा, और बाकी एंट्रोपी तो आज हमने ज़्यादा डिटेल में पढ़ी नहीं है, तो खैर एंट्रोपी को मैं सिर्फ इतना ही मार्क करवाऊंगी, डिफाइन एंट्रोपी, ठीक है, कि एंट्रोपी क्या होती है। तो द डिसऑर्डर और रैंडमनेस इज मेजर ना, अच्छा रुको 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 रहने दो, एंट्रोपी को कल जब हम डिटेल में पढ़ेंगे तब एंट्रोपी को डिटेल में मार्क करवाएंगे, ठीक है। फिलहाल ये इतना काफ़ी है। और एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है, व्हाट इज स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, है ना, डिफाइन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, ये आपको एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसको क्या लिखोगे, spontaneous process are defined as those processes, are defined as those processes which have, which लिख दिए, विच के बाद ये have a natural tendency to occur, ये, और अगर डिफाइन आए तो उसके बाद सेकंड पॉइंट में एनी वन एग्जाम्पल, एक आधी एग्जाम्पल दे देना तो और बेहतर होगा, ठीक है। तो ये हम लोगों की कहानी थी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस को लेकर। तो खैर अभी यहाँ पे ओवर करते हैं, और कल का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक आप लोगों का क्या है, एंट्रोपी को पढ़ना डिटेल में, क्योंकि जब आप एंट्रोपी को फील लेकर पढ़ोगे डिटेल में तभी आप सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स पढ़ पाओगे, ठीक है। तो सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स पढ़ने के लिए एंट्रोपी पता होना चाहिए, और एंट्रोपी को हम लोग कल।